अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हो सब? दुआ करती हूँ सब बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। And welcome back to Mystified Appetite. और आज हम बहुत ही बेसिक ग्रेवी बनाने वाले हैं, बेसिक और हेल्दी ग्रेवी बनाने वाले हैं। तो आज हम मटकी का सालन बनाने वाले हैं या फिर मटकी की ग्रेवी बनाने वाले हैं। तो चलिए हमारे किचन की तरफ चलते हैं, हमारी रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो फिर लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो चलिए फिर हमारे रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो Matki Ka Salan बनाने के लिए हमें ये सब चीज़ें लगेगी। तो यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का जो प्याज होती है उसे कट करके मैंने गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लिया है। तो ये छोटी मीडियम साइज़ की प्याज थी। साथ ही हमें अदरक लहसुन का पेस्ट लगेगा वन टेबल स्पून और एक बड़े साइज़ का टमाटो लगेगा। अगर आप छोटे टमाटोज़ है तो दो लीजिए। और उसके साथ हमें हरा धनिया लगेगा और करी पत्ता या फिर करी लीव्स लगेंगे। और यहाँ पे वन बाउल मटकी ली है। ये मटकी स्प्राउटेड मटकी है, इसे घर में ही स्प्राउट लाए हैं। अगर आप चाहते हो कि मैं इजी मेथड दिखाऊँ आपको कि आप जल्दी कैसे मटकी को स्प्राउट ला सकते हो, तो उसकी वीडियो भी मैं जल्दी ही पोस्ट कर दूँगी। तो ये स्प्राउटेड मटकी एक बड़ा बाउल। कोशिश करें कि आप स्प्राउटेड मटकी इस्तेमाल करें क्योंकि वो हेल्थ के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होती है और हेल्दी होती है। और साथ ही हमें ये सूखे मसाले लगेंगे। तो ये दो टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर है, ये होममेड मसाला है, इसके अंदर गरम मसाला ऑलरेडी एडेड है। अगर आपके पास नहीं है तो आप दो टेबलस्पून रेड चिली पाउडर इस्तेमाल कर सकते हो और उसके अंदर हाफ़ टेबलस्पून गरम मसाला डाल दीजिए। ये जो है मसाला ये होममेड है। साथ ही वन टेबलस्पून हमें हल्दी लगेगी और तीन बड़े चमचे हमें पीसा हुआ कोकोनट लगेगा। ये कोकोनट, ड्राइड कोकोनट को मैंने फ्राई कर लिया था और फिर इसको ग्राइंड कर लिया है। और दो टेबलस्पून हमें धनिया का पाउडर लगेगा। तो ये सब सूखे मसाले हो गए। अभी एक मिक्सर के जार में हमें हमने जो ऑनियन को फ्राई किया है वो डालेंगे हम। तो ये ऑनियन चला गया। अब इसके अंदर जो सूखा खोबरा फ्राइड कोकोनट पाउडर है वो डालेंगे। ये तीन टेबलस्पून पाउडर है कोकोनट की। और ये दो टमाटोज़ हम कट करके डालेंगे। अभी इसे हमें ब्लेंड करके एक स्मूथ पेस्ट बना लेनी है इसकी। तो देखिए हमारी ये मसाले की पेस्ट रेडी है। और साथ ही हमने थोड़े से जो ग्राउंड नट्स होते हैं पीनट्स, उसे भी हमने पानी में भिगोया था। तो ये भी हम मटकी के साथ बनाएंगे, मटकी के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। अभी एक बर्तन में हम दो टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। तो ये दो टेबलस्पून तेल डाला हमने। अभी तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर एक टेबलस्पून हमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है।
अब इसे एक मिनट तक अच्छे से सौटे कर लेना। अब इसके अंदर हम करी लीव्स डालेंगे। ये दस से बारह करी लीव्स है। इसे अच्छे से सौटे कर लेते हैं। अभी जो हमने मसाला ब्लेंड किया है, टमाटो प्यूरी जो बनाई है, वो डालेंगे। अभी इसे डालकर हमें अच्छे से पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाना है, तब तक ऑयल ऊज़ आउट ना हो जाए। तो देखिए, ऑयल ऊज़ आउट होना स्टार्ट किया है। अब इसके अंदर हम सूखे मसाले डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून होममेड मसाला डाला है, वन टेबलस्पून हल्दी और दो टेबलस्पून धनिया का पाउडर डाला है। अब इसे हमें अच्छे से पाँच से सात मिनट पकाना है। देखिए ऑयल ऊज़ आउट होना स्टार्ट हो गया है। अब इसके अंदर हम मटकी डालेंगे। ये मटकी को मैंने पानी से साफ़ कर लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप ये मटकी के साथ ग्रीन पीस भी डाल सकते हो या उबले हुए चने भी डाल सकते हो। और इसके अंदर हम पीनट्स डालेंगे। ये पीनट्स को मैंने पंद्रह मिनट पानी में सोक किया था। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको और पाँच मिनट तक हम मसाले में अच्छे से पकाएंगे। अब इसके अंदर हमें वन एंड हाफ़ ग्लास पानी डालना है, या फिर इतना पानी डालें कि आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी कैसी चाहिए। मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ़ ग्लास पानी डाला है और इसके अंदर हम नमक डालेंगे अराउंड वन टेबल स्पून और वन टेबल स्पून सब्जी मसाला डालना। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो, या तो फिर आप चिकन मसाला या मटन मसाला भी डाल सकते हो अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो। मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून सब्जी मसाला डाला है एवरेस्ट का। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हाई फ्लेम पे हम बॉईल आने देंगे। तो मैंने फ्लेम को हाई रखा है। तो देखिए पाँच मिनट बाद इसमें बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। अब फ्लेम को हम लो करेंगे, स्लो करना है हमें फ्लेम को। और ये बर्तन के नीचे हमें एक छोटा तवा या फिर जाली रखनी है और उसके ऊपर ये बर्तन रख के इसे आधा ढकना है हमें और इसे पंद्रह मिनट तक अच्छे से पकने देना है। तो देखिए पंद्रह मिनट बाद ये हमारी मटकी की ग्रेवी रेडी है। अब इसके अंदर हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और बस इसकी सर्विंग कर लेते हैं। तो ये मटकी की ग्रेवी को आप रोटी या फिर चपाती और राइस के साथ खा सकते हो। अभी देखिए मैंने यहाँ पे पूरा एक मिनी प्लेटर तैयार किया है। ऑनियन रखे हैं, रोटी है, जीरा राइस है, पापड़ है और दही है। दही या फिर ताक के साथ मटकी की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक अच्छे रहे, खुश रहे। अल्लाह हाफ़िज़।